हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Chennai Super King versus Delhi Capitals के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। तो दोस्तों चेन्नई की बात करें तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, पॉइंट्स टेबल पर दूसरे नंबर पर हैं और अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रहे हैं। दिल्ली की बात करें तो दोस्तों स्टार्टिंग में तो उतने अच्छे फॉर्म में नहीं थे, लेकिन इनका रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है दोस्तों, हर मुकाबले जीत रहे हैं, लेकिन पॉइंट्स टेबल पर बहुत ही ज़्यादा नीचे हैं। तो गौर कीजिएगा दोस्तों, ये मुकाबला M A Chidambaram stadium Chennai में खेला जाएगा और इस ग्राउंड पर दोस्तों चेन्नई की टीम पिछला मुकाबला मुंबई को बहुत ही अच्छी तरीके से हरा कर आ रही है। तो चेन्नई दोस्तों अपने होम ग्राउंड पर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे, उसके बाद टीम कॉम्बिनेशन भी देखेंगे। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं पहले इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक दोस्तों इस ग्राउंड पर IPL के 126 मुकाबले खेले गए हैं, जो टीम पहले बैटिंग की है छियासठ बार जीती है और चेस करते हुए दोस्तों यहाँ पर अंठावन मुकाबला जीता गया है। लेकिन जो रिसेंट के मुकाबले हुए हैं दोस्तों, ज़्यादातर मुकाबले यहाँ पर चेस करने वाली टीम ही जीती है। हाईएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर खुद चेन्नई का दो सौ छियालीस रन का है। एवरेज स्कोर यहाँ पर आपको एक सौ पचपन, एक सौ साठ के आसपास देखने को मिलेगा और लोएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर बेंगलोर ने सत्तर रन का बनाया हुआ है। स्कोरिंग पैटर्न देखिएगा तो दोस्तों यहाँ पर लो स्कोरिंग मैच बहुत ही ज़्यादा हुए हैं अभी तक, डेढ़ सौ बार मतलब डेढ़ सौ के नीचे उनचास बार यहाँ पर स्कोर किया है। और पिछला मुकाबला भी दोस्तों जो चेन्नई और मुंबई के बीच खेला गया था वो भी लो स्कोरिंग मैच था और ज़्यादातर स्कोर दोस्तों यहाँ पर एक सौ पचास और दो सौ के बीच में हुए हैं और दो सौ के ऊपर भी यहाँ पर उन्नीस बार स्कोर जा चुका है। अब बात करते हैं दोस्तों जो पांच मुकाबले इसी सीजन इस ग्राउंड पर हुए हैं उस मुकाबले के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो पिछला मुकाबला यहाँ पर चेन्नई चेस करते हुए जीत कर आ रहा है, फिर दोस्तों उसके पिछला मुकाबला भी चेस करते हुए फिर चेस करते हुए। तो दोस्तों जो पांच मुकाबले हुए हैं रिसेंट में उनमें से दोस्तों तीन मुकाबला रिसेंट में चेस करने वाली टीम ही जीती है। तो यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी दोस्तों ज़्यादातर चांस है कि चेस करना ही पसंद करेगी। फास्ट बॉलर की बात करें, जो पांच मुकाबले हुए हैं फास्ट बॉलर को मिले हैं दोस्तों अभी तक सत्ताईस विकेट और स्पिनर्स को मिले हैं तीस विकेट। तो इसका मतलब यह है कि इस मुकाबले में आपको स्पिन बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को काफ़ी मदद मिलती है। खास करके दोस्तों यहाँ पर सेकेंड इनिंग में देख सकते हैं कि फास्ट बॉलर को अभी तक मिला केवल आठ विकेट और स्पिनर्स को मिला सत्रह विकेट। तो सेकेंड इनिंग में दोस्तों आपको खास करके स्पिनर्स पर केवल और केवल फोकस करना है। आप एक दो फास्ट बॉलर को ले सकते हैं, लेकिन सेकेंड इनिंग में जो भी टीम बॉलिंग कराएगी उनकी आपको स्पिनर्स पर फोकस करना है। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, ये तो होगी पिच रिपोर्ट। अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो दोनों टीम्स के बीच पूरे IPL के इतिहास में सत्ताईस बार मुकाबले हुए हैं, जिसमें से Chennai Super King one sided दोस्तों सत्रह मुकाबले जीती है और दिल्ली कैपिटल्स मात्र दस मुकाबले। तो हेड टू हेड में दोस्तों चेन्नई का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है और इस सीजन दोनों टीम्स ये का ये दोस्तों पहला मुकाबला है। पिछले साल की बात करें इक्यावन रन मतलब इक्यानवे रन से दोस्तों चेन्नई जीती थी, एक ही मुकाबला हुआ था पिछले साल। और दो हज़ार इक्कीस की बात करें तीन मुकाबले हुआ था, दो मुकाबला दिल्ली जीती थी और एक मुकाबला चेन्नई। तो दोस्तों चेन्नई तो फिलहाल अच्छे फॉर्म में है ही, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में आ चुकी है। रिसेंट के मुकाबले की बात कर रहे हैं तो दोस्तों जो रिसेंट में चेन्नई पांच मुकाबला खेली है, पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है और टोटल पांच में से रिसेंट में तीन मुकाबला जीती है। और रिसेंट में दिल्ली का देख सकते हैं स्टार्टिंग में लगातार पांच मुकाबले जीतने के बाद रिसेंट में पांच में से चार मुकाबले इन्होंने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया है, जीता है। तो दिल्ली भी दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है देखा जाए तो दोस्तों, और लेकिन भले ही पॉइंट टेबल पर ज़्यादा नीचे हो लेकिन कंपेयर किया जाए तो अच्छे फॉर्म में है। तो ये तो होगी दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं जो एक मुकाबला इसी सीजन दोनों टीम्स सॉरी दोस्तों पिछले साल दोनों टीम्स के बीच खेला गया उस मुकाबले के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो ये दोस्तों पिछले साल का है, इस साल का नहीं है, क्योंकि इस साल का ये दोस्तों इनका पहला मुकाबला है। तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा कि जो लोग भी चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। तो सबसे पहले बैटिंग सेक्शन से बात करें तो देखिएगा चेन्नई सुपर किंग के टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किए थे दोस्तों। ऋतुराज गायकवाड़ इकतालीस run, Devon Conway 87 run, फिर शिवम दुबे बत्तीस रन और नीचे से दोस्तों एम एस धोनी ने आकर पच्चीस रन बनाया था। तो इसका मतलब यह है कि दोस्तों चेन्नई सुपर किंग के तरफ से आपको टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस करना है और फिलहाल इनके टॉप ऑर्डर भी अच्छे फॉर्म में है। और दिल्ली की तरफ से दोस्तों सारे प्लेयर्स ऑल आउट हो गए थे। मिचेल मार्श ने दोस्तों पच्चीस रन बनाया था और डेविड वार्नर ने उन्नीस रन, बाकी सारे प्लेयर देख सकते हैं जो जो खेले थे वो सारे फ्लॉप रहे थे। तो दोस्तों आपको चेन्नई के फेवर करते हुए थोड़ा सा टीम बनानी है क्योंकि चेन्नई का पिछले साल का रिकॉर्ड भी अच्छा था दिल्ली के खिलाफ और ये दोस्तों चेन्नई का होम ग्राउंड भी है, तो यहाँ पर चेन्नई तो और भी अच्छा परफॉर्मेंस करती है। बॉलिंग सेक्शन से मोहन अली को मिला था तीन विकेट, सिमरजीत सिंह को दो विकेट और थक्सीना को एक विकेट। और दिल्ली की तरफ से बात करें तो नॉर्जे को मिला था तीन विकेट, खलील अहमद को दो विकेट और मिचेल मार्श को एक विकेट। तो इस मुकाबले में तो दोस्तों नॉर्जे नहीं खेले थे, पिछले मुकाबले में नहीं खेले थे, तो इस मुकाबले में खेलते हैं तो आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। बाकी दोस्तों आप लोगों को खलील अहमद पर थोड़ा फोकस करना है और मोहन अली पर। और यहाँ पर जो जो बॉलर्स जैसे बराबो हो गए जो तो फिलहाल खेले नहीं थे, अभी खेल नहीं रहे हैं और पिछले साल खेले थे तो उनका मैंने यहाँ पर नहीं लिख रखा है। तो ये तो होगी दोस्तों दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं क्या रहेगी चेन्नई सुपर किंग की प्लेइंग इलेवन इस मुकाबले में। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि जो लोग भी दोस्तों विजन इलेवन ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर खेलने का फायदा यह है कि इस मुकाबले में आपको पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव देखने को मिलेगा, तो जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कीजिए, नहीं तो सारे स्लॉट फुल हो जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको बाकी ऐप्स के मुताबिक बहुत ही लो एंट्री फी देखने को मिलेगी, यहाँ पर देख ही सकते हैं। तो इसके कारण दोस्तों यहाँ पर आप लोग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके भी अच्छा खासा सेविंग्स कर सकते हैं क्योंकि एंट्री फी यहाँ पर बहुत ही लो है और विनिंग तो दोस्तों उतना ही है लेकिन एंट्री फी लो है। इसके साथ दोस्तों यहाँ पर आप लोग लीडर बोर्ड चल रहा है जहाँ पर आप लोग कॉन्टेस्ट केवल ज्वाइन कर करके एक करोड़ रुपए तक जीत सकते हैं और यहाँ पर आप लोग कार और सुपर बाइक्स भी जीत सकते हैं। इसके साथ दोस्तों यहाँ पर आप लोग सेकेंड इनिंग में भी टीम बना सकते हैं और सेकेंड इनिंग में आपको पता है टीम बनाकर जीतना बहुत ज़्यादा आसान है। तो जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कीजिए। और दोस्तों इस गेम में वित्त जोखिम शामिल और इसे लत लग सकते हैं तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने जोखिम पर खेलें। तो दोस्तों अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं क्या रहेगी चेन्नई की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो आपको ऋतुराज गायकवाड़, डेविन कॉनवे ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, फिर अजिंक्य रहाणे, मोहन अली, फिर शिवम दुबे। शिवम दुबे दोस्तों बैटिंग करने पहले आ रहे हैं, फिर Ravindra Jadeja, M S Dhoni, M Theekshana, M Pathirana, Deshpande और दीपक चहर। और स्टार्टिंग में और पावर प्ले में आपको देशपांडे, दीपक चहर बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में दीपक चहर और एम पथिराना। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर चेन्नई की प्लेइंग इलेवन। अब बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स की और रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर।
तो सबसे पहले बैटिंग सेक्शन से बात करें चेन्नई सुपर किंग की तरफ से तो डेवन कॉनवे और ऋतुराज गायकवाड़ बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। पिछले मुकाबले में देख सकते हैं कि डेवन कॉनवे चौवालीस रन बनाए हैं और उसके पिछले मुकाबले में बानवे रन, और ऋतुराज गायकवाड़ तीस रन और उसके पिछले मुकाबले में सैंतीस रन। तो दोनों प्लेयर्स बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं और खास बात जब पिछली बार खेले थे दिल्ली के खिलाफ पिछले साल तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिए थे। तो इन दोनों को तो दोस्तों आपको लेकर चलना है और इस ग्राउंड पर दोनों प्लेयर्स का रिकॉर्ड भी बहुत ही अच्छा है। बाकी दोस्तों मिडल ऑर्डर में अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे दोनों में से आपको एक को लेकर चलना है, आप लोग दोनों को भी ले सकते हैं अगर चेन्नई की टीम पहले बैटिंग करती है, लेकिन आपको दोनों में से एक को तो जरूर लेना है। या तो दोस्तों आप लोग अजिंक्य रहाणे को लीजिए जो कि पिछले मुकाबले में इक्कीस रन बनाए, या तो दोस्तों शिवम दुबे को लीजिए। मेरे हिसाब से शिवम दुबे बेस्ट इसलिए रहेंगे क्योंकि इनको बैटिंग में प्रमोट किया जा रहा है और पिछला मुकाबला में देखा जाए तो दोस्तों इक्कीस रन तो बनाए हैं रहाणे, लेकिन उसके पिछले मुकाबले में इनको बैटिंग करने का मौका ही नहीं मिला। तो इस मुकाबले में शिवम दुबे थोड़े हिसाब से बेस्ट रहेंगे। तो आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए डेवन कॉनवे, ऋतुराज गायकवाड़ और शिवम दुबे बेस्ट रहेंगे टॉप ऑर्डर से। बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग में आप लोग अजिंक्य रहाणे को ले सकते हैं, अंबाती रायडू को ले सकते हैं जो कि पिछले मुकाबले में बारह रन बनाए हों और यहाँ पर सारे मैंने मैचेस का रिकॉर्ड लिख रखा है, तो इधर आप लोग एक एक करके सारे मैचेस का देख सकते हैं। मोइन अली दोस्तों इस मुकाबले के लिए केवल मेगा ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे चला गया है। बॉलिंग तो करा रहे हैं लेकिन ज़्यादातर मतलब ज़्यादा ओवर बॉलिंग करा नहीं रहे हैं, लेकिन इनका दिल्ली के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड है तो इनको आप लोग ग्रैंड लीग में जरूर लीजिएगा। बाकी दोस्तों रविंद्र जडेजा को तो दोस्तों लेकर ही चलना ऑलराउंडर सेक्शन से, एम एस धोनी ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। ये होगी दोस्तों बैटिंग सेक्शन से। अब बात कर लेते हैं चेन्नई सुपर किंग के बॉलिंग की तरफ से। तो बॉलिंग से दोस्तों देश पांडे और रविंद्र जडेजा बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और एक और बॉलर का नाम निकल कर आ रहा है दोस्तों एम पथिराना, जो कि दोस्तों रिसेंट में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और देखा जाए तो दोस्तों अभी तक ये सात मुकाबले में नौ विकेट लिए हैं टोटल। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछले मुकाबले में इनको दो विकेट मिला, उसके पिछले मुकाबले में दो विकेट। तो इस मुकाबले के लिए दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से आप लोग के लिए सबसे बेस्ट रहेंगे देशपांडे जो कि अभी तक उन्नीस विकेट लिए हैं और एम पथिराना जो कि अभी तक नौ विकेट लिए हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोग ऑलराउंडर सेक्शन से रविंद्र जडेजा को ले सकते हैं जो कि पिछले मुकाबले में एक विकेट मिला लेकिन अभी तक टोटल पंद्रह विकेट ले चुके हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से। अब ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो ग्रैंड लीग में सबसे बेस्ट आप लोग ले रहेंगे दीपक चहर, जो कि दोस्तों चोटिल मतलब इंजरी का बाद वापसी किए हैं और पिछले मुकाबले में इनको दो विकेट मिला लेकिन फिर भी इनको बहुत ही कम दस ही परसेंट लोग लिए हुए हैं। तो दोस्तों इस मुकाबले के लिए दीपक चहर आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए सबसे बेस्ट रहेंगे। बाकी दोस्तों एम थिक्सिना और एम मतलब एम थिक्साना और दोस्तों मोहिन अली, ये दोनों आप लोग के लिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए, क्योंकि दोनों स्पिन बॉलर है, स्पिन को थोड़ा बहुत मदद मिलती है। भले ही दोस्तों पिछला मुकाबला में इनको इसी ग्राउंड पर विकेट ना मिली हो, लेकिन इस मुकाबले के लिए ये दोनों केवल ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। बाकी दोस्तों आपको जैसे मैंने बता दिया उस हिसाब से आपको यहाँ पर प्लेयर्स पर सेलेक्ट करना है। ज़्यादा फोकस आपको देशपांडे, रविंद्र जडेजा और एम थिक्सेना मतलब एम पथिराना पर करना है। और जो जो बॉलर्स नहीं खेल रहे हैं, जो बेंच पर बैठे हैं, उनका मैंने यहाँ पर रिकॉर्ड लिख रखा था, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी दिल्ली कैपिटल्स की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन, जो कि फिलहाल अच्छे फॉर्म में है। तो स्टार्टिंग में ही दोस्तों देख सकते हैं चारों ओवरसीज प्लेयर रहेंगे, David Warner, Philip Salt, Mitchell Marsh, Rilee Rossouw और फिर आएंगे मनीष पांडे, अक्षर पटेल, फिर यहाँ पर हकीम अमन खान, फिर यहाँ पर खलील अहमद, कुलदीप यादव, ईशांत शर्मा और मुकेश कुमार। पिछले मुकाबले में नोटजे को नहीं खेला गया था दोस्तों। स्टार्टिंग में और पावर प्ले में आपको बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे इधर से ईशांत शर्मा और खलील अहमद, और आखिरी ओवर में खलील अहमद और मुकेश कुमार। तो यह रहेगी दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की प्लेइंग इलेवन इस मुकाबले में। अब बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दिल्ली कैपिटल्स दोस्तों अभी तक दस मुकाबले खेली है, जिसमें से चार मुकाबला जीती है और बहुत ही नीचे है, मतलब आखिरी नंबर पर है पॉइंट्स टेबल में। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो लगातार दोस्तों रिसेंट में पाँच में से चार मुकाबला तो जीते हैं, लेकिन डेविड मिलर दोस्तों स्टार्टिंग में बहुत ही अच्छे फॉर्म में दिखे थे, लेकिन रिसेंट परफॉर्मेंस इनका देख सकते हैं ये ज़्यादा कुछ खास रहा नहीं है। मतलब बीस बाईस रन ही बनाने पाए हैं, दो मुकाबले में तो फ्लॉप रहे थे। तो इस मुकाबले में स्मॉल लीग के लिए तो बेस्ट रहेंगे, लेकिन आप लोग चाहें तो ग्रैंड लीग में इनको ड्रॉप भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इस मुकाबले के लिए स्मॉल लीग के लिए डेविड मिलर बेस्ट रहेंगे, पिछले मुकाबले में बाईस रन बनाए हैं। फिर जी यहाँ पर फिलिप सॉल्ट बेस्ट रहेंगे जो कि अभी तक सत्तावन रन बनाए हैं। फिर यहाँ पर मिचेल मार्श जो कि पिछले मुकाबले में छब्बीस रन बनाए हैं, और रिले रोसो का पिछले मुकाबले में खिलाया गया था दोस्तों, इन्होंने भी पैंतीस रन not out बनाया है। तो दोस्तों दोनों टीम्स की तरफ से टॉप ऑर्डर के देखा जाए तो दोस्तों अच्छे फॉर्म में है, लेकिन जब दोनों टीम सामने सामने खेली थी पिछले साल तो दिल्ली की टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो गई थी। तो इस मुकाबले में आपको टॉप ऑर्डर में से लेकर चलना है डेविड वार्नर, फिलिप सॉल्ट और मिचेल मार्श को। आप लोग दोस्तों यहाँ पर रिले रोसो को ग्रैंड लीग में ले सकते हैं फिलिप सॉल्ट को ड्रॉप करके, क्योंकि फिलिप सॉल्ट देख सकते हैं कि एक मुकाबले में परफॉर्मेंस कर रहे हैं, फिर एक मुकाबले में फ्लॉप हो जा रहे हैं। जैसे दोस्तों देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में एक मुकाबले में जीरो रन बनाए थे, फिर यहाँ पर उनसठ रन, फिर जीरो रन बनाए थे, फिर दोस्तों एटी सेवन रन रन बनाए हैं। तो इसका मतलब इस मुकाबले में फ्लॉप भी हो सकते हैं। तो फिलिप सॉल्ट की जगह पर आप लोग रिले रोसो को ले सकते हैं स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में। बाकी दोस्तों रिले रोसो अच्छे फॉर्म में, पिछले मुकाबले में पैंतीस रन not out रहे हैं। और अक्षर पटेल को तो दोस्तों आपको लेकर ही चलना है, जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में में है और स्टार्टिंग से अच्छे फॉर्म में है और डबल डिजिट में नंबर बनाए हैं और पिछले मुकाबले में आठ रन not out रहे हैं। बाकी दोस्तों मनीष पांडे और यहाँ पर आकिम खान को पिछले मुकाबले में खिलाया गया था, जो कि बैटिंग नहीं किए थे। और जो जो बैट्समैन यहाँ पर बेंच पर बैठे हुए हैं, जैसे तो मैंने रिपल पटेल भी खेल सकते हैं। तो यहाँ पर सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड लिख रखा है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो इधर से दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मिचेल मार्श बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, अभी तक नौ विकेट ले चुके हैं। पिछले मुकाबले में इनको दो विकेट मिली थी, इनको आपको लेकर चलना है स्मॉल लीग में। और यहाँ पर दोस्तों खलील अहमद पर आप लोग थोड़ा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि पिछला बार जब ये खेले थे तो बहुत ही अच्छा विकेट लिए थे चेन्नई के खिलाफ, और रिसेंट में दोस्तों दो मुकाबले में इनको तीन विकेट मिला, अभी तक टोटल छह विकेट ले चुके हैं। तो स्मॉल लीग के हिसाब से मिचेल मार्श, खलील अहमद आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे और दोस्तों कुलदीप यादव। बाकी दोस्तों ईशांत शर्मा आप लोग के लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे, अक्षर पटेल को तो दोस्तों आपको लेकर ही चलना है, और मुकेश कुमार आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, जो कि अभी तक छह विकेट लिए हैं। तो कंपेयर किया जाए दोस्तों तो चेन्नई सुपर किंग के बॉलर्स अच्छे फॉर्म में हैं, और नोर्जे का भी रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, पिछले मुकाबले नहीं खेले थे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों की प्लेयर्स के ऊपर। तो चेन्नई की तरफ से दोस्तों इस मुकाबले में आप लोग के लिए की, की, मतलब की प्लेयर रहेंगे Ruturaj Gaikwad, Devon Conway, Ravindra Jadeja, M Pathirana और देशपांडे। और दिल्ली की तरफ से दोस्तों आप लोग के लिए रहेंगे यहाँ पर David Warner, Philip Salt, Mitchell Marsh, तीनों ओपनर्स। फिर दोस्तों यहाँ पर अक्षर पटेल और खलील अहमद। ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब हम लोग बात कर लेते हैं बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि जो लोग भी चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और मैं आप लोग ज़रा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से, तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, डेविन कॉनवे, एम एस धोनी और यहाँ पर दोस्तों पी सॉल्ट। तो एम एस धोनी का बैटिंग ऑर्डर नीचे है, तो ये आप लोग के लिए केवल ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हम लोग डेविन कॉनवे और पी सॉल्ट को लेकर चलेंगे, जो कि ओपनिंग करेंगे और बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। अब बैटिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ को लेंगे, जो कि ओपनिंग करेंगे और ये भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। और चेन्नई सुपर किंग के दोनों ओपनर्स का रिकॉर्ड मैंने बताया दोस्तों हेड टू हेड का बहुत ही अच्छा है दिल्ली के खिलाफ पिछले साल का। बाकी दोस्तों यहाँ पर हम लोग दिल्ली की तरफ से डेविन कॉन डेविड वार्नर को लेकर चलेंगे और फिर दोस्तों यहाँ पर हम लोग नीचे से शिवम दुबे को लेंगे चेन्नई सुपर किंग की तरफ से। तो इस मुकाबले में आप लोग के लिए अजिंक्य रहाणे थोड़े से बेस्ट हो सकते हैं, पिछले मुकाबले में इक्कीस से बाईस रन बनाए हो बनाए हैं, लेकिन दोस्तों कभी कभी इनका बैटिंग करने का मौका नहीं दिया जाता है। अगर टॉप ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो फिर डायरेक्ट यहाँ पर शिवम दुबे को बैटिंग करने के लिए मतलब भेज दिया जाता है, अजिंक्य रहाणे को नहीं भेजा जाएगा। तो दोस्तों अगर यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ और डेविन कॉनवे दोनों में से कोई भी पावर प्ले में आउट होगा तो फिर तो दोस्तों आपको अजिंक्य रहाणे ही बैटिंग करते दिखेंगे, नहीं तो दोस्तों दोनों अगर दस बारह ओवर तक टिके रहेंगे तो फिर आपको शिवम दुबे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग तीन ही बैट्समैन को लेकर चलेंगे, टॉस के हिसाब से यहाँ पर अजिंक्य रहाणे को डिसाइड किया जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर रेलो रोसो को ले सकते हैं आप लोग यहाँ पर फिलिप सॉल्ट की जगह पर, मतलब पी सॉल्ट की जगह पर, लेकिन बात करें तो रेलो रोसो का बैटिंग ऑर्डर नीचे है तो आप लोग इनकी जगह पर इनको ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों रेलो रोसो का मैंने बताया एक मुकाबले में परफॉर्मेंस कर रहे हैं, फिर एक मुकाबले में फ्लॉप हो जा रहे हैं। तो पिछले मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं तो इस मुकाबले में हो सके फ्लॉप भी हो जाए। बाकी दोस्तों अंबाती रायडू और मनीष पांडे का बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, तो इनको दोस्तों आप लोग को केवल ग्रैंड लीग में ही लेना है। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले रविंद्र जडेजा को लेंगे हम लोग, अक्षर पटेल को और मिचेल मार्श को, तीनों बेस्ट ऑलराउंडर को लेकर चलेंगे जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, खास करके मिचेल मार्श जो कि दोस्तों बैटिंग से भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। पिछले मुकाबले में पच्चीस रन स्कोर किए थे, पच्चीस से प्लस ही बनाए थे या और दो विकेट भी लिए थे, तो इस मुकाबले के लिए आप लोग के लिए सेफ ऑप्शन भी रहेंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पर आप लोग मोइन अली को ट्राई कर सकते हैं अगर दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की टीम टॉस हारती है तो, क्योंकि दोस्तों दिल्ली भी अच्छे फॉर्म में आ चुकी है, भले ही दोस्तों पॉइंट्स टेबल पर दसवें नंबर पर है, लेकिन रिसेंट परफॉर्मेंस कंपेयर किया जाए तो दोस्तों चेन्नई रिसेंट में पाँच में से तीन ही मुकाबला जीती है और दिल्ली पाँच में से चार मुकाबला जीती है, और दोनों टीम्स अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है, तो दिल्ली भी अच्छे फॉर्म में आ चुकी है। तो यहाँ पर मोइन अली आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट साबित हो सकते हैं अगर चेन्नई सुपर किंग टॉस हारती है तो। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन हो रही होगी, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट बॉलर्स हैं जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं, लेकिन उनको बहुत ही कम लोगों ने लिया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देश पांडे को लेकर चलेंगे जो कि अभी तक बहुत ही अच्छा विकेट लिए हैं, चेन्नई की तरफ से सबसे ज़्यादा विकेट इन्होंने लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लोग नीचे से लेकर चलेंगे एम पतिराना को जो कि बहुत ही अच्छा बॉलिंग करा रहे हैं, और यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुलदीप यादव को ना लेकर यहाँ पर हम लोग ईशांत शर्मा को लेंगे। ईशांत शर्मा को दोस्तों यहाँ पर मैं बस इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस इनका बहुत ही अच्छा है और आपको पता है कि नकल बॉल करते हैं और इस ग्राउंड पर दोस्तों बैट्समैन को मदद नहीं मिलती है, थोड़ी सी स्लो पीछे थी। इस मुकाबले में आप लोग के लिए ईशांत शर्मा बहुत ही बेस्ट साबित हो सकते हैं इस मुकाबले में दोस्तों इस ग्राउंड पर, इसलिए दोस्तों यहाँ पर मैं इनको ले रहा हूँ, नहीं तो आपके पास ऑप्शन है इनकी जगह पर आप खलील अहमद को ले सकते हैं जो कि अभी अच्छे फॉर्म में है, या तो कुलदीप यादव एक स्पिनर्स पर आप लोग जा सकते हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऊपर। तो कैप्टन जो हमारे रहेंगे यहाँ पर मिचेल मार्श रहेंगे, क्योंकि दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग दोनों कराएंगे। पिछले मुकाबले में तो दोस्तों बैटिंग से अपनी पारी को लंबी नहीं करने पाए थे, लेकिन बॉलिंग से दो विकेट ले लिए थे।
इसी तरह दोस्तों यहाँ पर जो हमारे वाइस कप्तान रहेंगे, मैं डेविन कॉनवे को नहीं, यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को बना रहा हूँ। आप लोग के पास ऑप्शन है, आप लोग डेविन कॉनवे को बना सकते हैं और captain vice captain Mitchell Marsh को, लेकिन मैं यहाँ पर मिचेल मार्श को कैप्टन करके ऋतुराज गायकवाड़ को यहाँ पर वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। तो ये होगी हमारी टीम कॉम्बिनेशन और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा दोस्तों, क्योंकि टॉस के हिसाब से आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पर ही मिलेगी, क्योंकि फिलहाल तो मुझे पता नहीं है कौन सी टीम टॉस जीतेगी। ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर बाकी विजन इलेवन की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू। यहाँ पर डेविन कॉनवे, पी सॉल्ट, बाकी दोस्तों तीन मैंने बैट्समैन को लिया हुआ है, गायकवाड़, डेविड वार्नर, शिवम दुबे और तीन मैंने यहाँ पर ऑलराउंडर को लिया है, मिचेल मार्श, अक्षर पटेल और जडेजा, और तीन मैं बॉलर को ले रहा हूँ दोस्तों देश पांडे, ईशांत शर्मा और एम पथिराना। दोनों टीम्स अच्छे फॉर्म में, इसलिए दोस्तों ये जो हमारी टीम रहेगी पूरी पूरी बैलेंस टीम रहेगी, कप्तान मिचेल मार्श और वाइस कप्तान ऋतुराज गायकवाड़। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बहुत ही शानदार एप्लीकेशन विजन इलेवन की टीम के प्री कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं विजन इलेवन की टीम की कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो विकेट कीपर में हम लोग डेविन कॉनवे और पी सॉल्ट को ही लेकर चलेंगे। यहाँ पर खेलने का फायदा ये है कि दोस्तों यहाँ पर आपको एंट्री फी बहुत ही कम देनी पड़ेगी, साथ ही में दोस्तों लो कंपटीशन है और इसके साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आपको डेली पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव भी देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप लोग बिल्कुल फ्री में टीम बनाकर ज्वाइन कर सकते हैं और पचास हज़ार रुपये तक जीत सकते हैं। अब बैटिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे डेविड वार्नर, ऋतुराज गायकवाड़ और शिवम दुबे को। ऑलराउंडर सेक्शन से तीनों वही ऑलराउंडर को लेकर चलेंगे दोस्तों। और फाइनल टीम दोस्तों आपको विजन इलेवन के भी टेलीग्राम पर मिलेगी, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर हम लोग कुलदीप यादव, देश पांडे और दीपक चहर को लेकर चलेंगे। तो बॉलिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पर बदलाव किया है, मैं यहाँ पर ले मतलब एम पथिराना को नहीं ले रहा हूँ, उनकी जगह पर मैं दीपक चहर को ले रहा हूँ, क्योंकि ये भी आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। और इस मुकाबले में दोस्तों बॉलर्स को सेलेक्ट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जो भी बहुत ही बेस्ट, मतलब जो भी किस जिसका भी किस्मत अच्छा रहेगा, जो भी मतलब बेस्ट बॉलर यहाँ पर सेलेक्ट करेगा इस मुकाबले में, उनका भी मतलब उन्हीं का जीतने का ज़्यादातर चांसेस रहेगा। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर मैं कैप्टन बना रहा हूँ डेविन कॉनवे को और वाइस कैप्टन यहाँ पर मिचेल मार्श को। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी विजन इलेवन की टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी हमारी यहाँ पर विजन इलेवन की टीम की प्रीव्यू। कप्तान रहेंगे यहाँ पर डेविन कॉनवे, वाइस कप्तान मिचेल मार्श। तीन दोस्तों यहाँ पर मैं ले रहा हूँ बैट्समैन को शिवम दुबे, डेविड वार्नर और गायकवाड़ को, और तीन मैं यहाँ पर ले रहा हूँ ऑलराउंडर मिचेल मार्श, अक्षर पटेल और जडेजा, और तीन मैं बॉलर को ले रहा हूँ यहाँ पर दीपक चहर, देश पांडे और कुलदीप यादव को। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आए के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।